आज हमारे देश में बहुत सारे प्रभु के सेवक हैं जो बड़ी बड़ी मंडलियों में छोटी छोटी मंडलियों में अलग अलग चर्चेज में, ऑर्गेनाइजेशन में, क्रिश्चियन मसीही ऑर्गेनाइजेशंस में काम करते हैं, प्रचार करते हैं और प्रभु की सेवा भी करते हैं। ये बहुत खुशी की बात है। और मुझे ये भी पता है कि हमारे कई भाई बहन प्रभु की सेवा में ताड़ना उनको मिलती है, सताव आता है, आप सब जानते हैं इसके बारे में। लेकिन हमारे कुछ प्रचारक, हमारे कुछ अगुवे, पास्टर्स, लीडर्स या कोई भी हो, ऑर्डिनरी चर्च मेंबर, हमें, हम प्रचार तो करते हैं, मैं प्रचार तो करता हूँ, लेकिन क्या मैं एक आदर्श का कारण भी हूँ? क्या हम आदर्श के कारण भी हैं? जो हम प्रचार करते हैं, क्या हम उस पर चलते भी हैं? ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है, आज मैं आपके सामने रखना माँगता हूँ। ये वचन मेरे लिए भी है, आपके लिए भी, हम सबों के लिए जो प्रभु को प्यार करते हैं। क्या मैं जो प्रचार करता हूँ, दूसरों को बाइबल में से बताता हूँ या बताती हूँ, क्या उसको मैं दैनिक व्यवहार में, आचरण में उसको लाता हूँ प्रैक्टिकल रूप से? ये प्रश्न है। और ये ज़रूरी है कि जो मैं सिखाता हूँ, सिखाती हूँ, प्रचार करता हूँ या जो भी है, उसका मैं एक आदर्श बनूं, ताकि दूसरे लोग जो मुझे देखते हैं, आ, मेरे व्यवहार को देखते हैं, नापते हैं, तौलते हैं, वो भी एक आशीष का कारण बन जाए। कहीं ऐसा ना हो कि मैं प्रचार करूँ, लेकिन अगर उस पर चलूं नहीं तो मैं कई लोगों के लिए ठोकर का कारण बन सकता हूँ। तो ऐसा ना हो। लिखा हुआ है एक जगह पौलुस लिखता है, मैं अगर प्रचार करता हूँ और अगर मैं सही रास्ते में नहीं चलता हूँ तो फिर मेरा प्रचार करने का कोई मतलब नहीं है। तो आइए आज हम देखेंगे परमेश्वर के वचन से कि पौलुस किस प्रकार से एक आदर्श बना अपने आत्मिक पुत्र तिमोथी के लिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं इस स्लाइड में, इस पिक्चर में, बाईं तरफ जवान तिमोथी खड़ा हुआ है और उसका आत्मिक पिता पौलुस दाहिनी तरफ खड़ा हुआ है और उसे समझा रहा है।
और ये समझा रहा है कि जो बातें तुमने मेरे से सीखी हैं, ग्रहण की हैं, सुनी हैं, उसका पालन करो। कहने का मतलब वो एक आदर्श बना है। पौलुस तिमोथी के लिए, दूसरे विश्वासियों के लिए एक आदर्श बना है। और तिमोथी जो था, पौलुस का एक आत्मिक बेटा था और वो चाहता था कि वो प्रभु में बढ़े। पौलुस के द्वारा तिमोथी प्रभु के पास आया और एक आत्मिक बेटे के रूप में वो चाहता था कि तिमोथी आगे बढ़े और प्रभु की सेवा करे। और वैसा ही हुआ, जैसा कि हम पढ़ते हैं पहला तिमोथी, दूसरा तिमोथी में, जो पौलुस ने तिमोथी को ये पत्र लिखा। सो चलिए हम इसी बात को आज लेकर के कि किस प्रकार से मैं और आप पौलुस के समान, शायद पौलुस के समान तो एग्जैक्टली नहीं, लेकिन एक आदर्श जरूर बन सकते हैं दूसरों के लिए, दूसरे विश्वासियों की बढ़ोतरी के लिए। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं चाहता हूं कि एक पद आपके लिए पढ़ूं जो हमारे आज के इस विशेष मैसेज से और इस डिवोशन से संबंध रखता है। मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं फिलिपियों की पत्री, उसका चार अध्याय और नौ पद। फिलिपियों की पत्री, उसका चार अध्याय और नौ पद। जो बातें तुमने मुझसे सीखी और ग्रहण की और सुनी और मुझमें देखी, उन्हीं का पालन किया करो। तब परमेश्वर जो शांति का सोता है तुम्हारे साथ रहेगा। ये हम यहां पर देखते हैं। जो बातें तुमने सीखी, जो बातें तुमने ग्रहण की, जो बातें तुमने सुनी और जो बातें तुमने देखी, उसका पालन करो। कहने का मतलब पौलुस एक आत्मिक रीति से एक आत्मिक पिता के समान आदर्श बना। और यहाँ पर आप जानते हैं पौलुस का अगर आप बैकग्राउंड स्टडी करें तो आपको अच्छी तरह से पता है कि पौलुस पहले परमेश्वर का विरोधी था और जब वो दमिश्क के मार्ग पर जा रहा था तब परमेश्वर से उसका सामना हुआ और उसी समय उसने अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दे दिया और तब से आखिरी दम तक वो परमेश्वर के वचन का प्रचार जगह-जगह करता रहा। उसने कई ताड़नाएं भी सही, कई मुसीबत उसके जीवन में आई, आ, लोगों ने उसको मारा पीटा सताव किया, लेकिन वो लगातार रूप से प्रभु में स्थिर रहा और अंत में वो प्रभु के लिए शहीद हो गया। ये हम देखते हैं। और इसी बीच में उसने कई लोगों को प्रभु के पास लाया, लेकिन एक व्यक्तित्व, एक शख्सियत, एक जवान लड़का जिसका नाम तिमोथी था, उसको उसने प्रभु के पास लाया और उसके साथ समय बिताया, उसको चिताया, उसके लिए आदर्श बना। उसने कई बातें तिमोथी को सिखाई और ये सब जो सीखी हुई बातें हैं वो आप पढ़ सकते हैं जब भी आपके पास टाइम हो। पहला तिमोथी और दूसरा तिमोथी, ये एक विशेष पर्सनल व्यक्तिगत रूप से एक लेटर था तिमोथी के लिए, जवान तिमोथी के लिए, कि भाई तुम जो प्रभु में आए हो, प्रभु में बढ़ते जाओ, तो जो बातें तुमने सीखी हैं, अब पौलुस के जीवन से आप जानते हैं कई बातें हम देखते हैं, पूरा पत्रियाँ जो उसने लिखा है, इफिसियों की पत्री, गलतियों की पत्री, थेसलोनिकियों की पत्री और उसके बाद कुरिन्थियों की पत्री, आ, इस और भी जो बातें उसने लिखी हैं वो उसने तिमोथी को सिखाई और तिमोथी ने बड़े खुले दिल से इस बात को ग्रहण किया। सो जो बातें तुमने सीखी हैं और ग्रहण की हैं, ग्रहण करने का मतलब है आपने उसको माना, ग्रहण करने का मतलब है उसकी जो टीचिंग्स हैं, लेसन्स हैं, उसको तुमने ग्रहण किया और जो बातें मेरे से सुनी, व्यक्तिगत रूप से ज़्यादातर मैं सोचता हूँ कि पौलुस तिमोथी के साथ रहा, उसकी सहायता करता रहा एक बाप और बेटे के रिश्ते के समान, और किस तरह से वो आगे बढ़ता चला गया। तिमोथी एक जवान लड़का था, फ्रेश था और ज़रूर है कि उसके जीवन में ढेर सारी परीक्षाएँ आई होंगी, लेकिन पौलुस वो अग्रणी रहा सिखाने में और तिमोथी ने एक आत्मिक पिता होने के नाते उसे ग्रहण भी किया, उसकी बातों को सुना। कई बार पौलुस कुरिन्थियों को डांटता भी था। यदि आप पढ़ें कुरिन्थियों कुरिन्थियों की पत्री, तो वहां पर हम देखते हैं पौलुस कई बार कुरिन्थियों के लोगों को डांटा भी, क्योंकि वो चाहता था कि भाई ये कुरिन्थ के लोग सीखें, सीधे हों, अपने ढीठ में ना अड़ रहें, पूरे पुराने पुराने बातों में, पुराने पापों में ना पड़े रहें। उसी प्रकार से मैं इस बात को समझ सकता हूं कि पौलुस ने तिमोथी की भी डांट लगाई होगी और सिखाया होगा कि बेटा ऐसे नहीं ऐसे करो। क्यों? जिससे आप प्रेम करते हैं उसको आप डांटते भी हैं, सिखाते भी हैं। जैसे आप अच्छी तरह से जानते हैं इब्रानियों की पत्री में लिखा हुआ है कि परमेश्वर जिससे प्यार करता है उसे क्या करता है, उसकी ताड़ना भी लेता है, उसको डांटता भी है। कौन ऐसा परिवार होगा जो अपने बच्चे को प्यार करता हो और उसे न डांटता हो, सही रास्ते में न लाता हो? आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो पौलुस ने जरूर तिमोथी को सिखाया होगा, डांटा भी होगा, प्यार भी किया, एक तरह से एक आत्मिक पुत्र के रूप में, ताकि उसके जाने के बाद तिमोथी वो स्थान ले लीडरशिप का, अगुवापन का। इसलिए वो एक आदर्श बना। फिर लिखा हुआ है, जो बातें तुमने सीखी हैं, जो बातें तुमने ग्रहण की हैं, जो बातें तुमने सुनी हैं और जो बातें देखी हैं। देखिए, मुझे याद है जब मैं पढ़ाता था तो बाइबल कॉलेज में मैं शिक्षक के रूप में रहा। तो एक बार मुझे जो क्लास जब मैंने ख़त्म किया तो क्लास के कुछ स्टूडेंट्स ने मेरे से कहा कि सर हम आपसे एक बात बताना मांगते हैं, एक बात बोलना मांगते हैं। मैंने हाँ बोलिए, क्या बात है? तो उन्होंने कहा कि देखिए आप पढ़ाते तो हैं क्लास में, ठीक है, अच्छी बात है, ये आपकी एक गवाही है, एक गिफ्ट है, एक वरदान है और अच्छा पढ़ाते हैं, हम सीखते हैं, लेकिन हम ये भी देखते हैं कि दूर से देखते हैं कि आप क्या वही व्यक्ति हैं जो हमें क्लास में पढ़ाते हैं, क्या आपकी बातें जब आप दूसरों से मिलते हैं आपका व्यवहार किस प्रकार से है दूसरों के साथ, और हम दूर से देखते हैं, हम स्टूडेंट्स दूर से देखते हैं आपको, क्या ये वही सर हैं जो हमें पढ़ाते हैं? वो हम, मुझे ये बात बताई और मुझे ये बात लग गई कि लोग हमें देखते हैं, क्या मेरा जो व्यवहार है बातचीत का, क्या प्रेम वाला व्यवहार है दूसरे लोगों के साथ, बाहर के लोगों के साथ, या सिर्फ मैं दिखाने के लिए क्लास में ये सब बातें करता हूँ? नहीं, मुझे आदर्श बनने की जरूरत है ताकि चाहे लोग देखे ना देखे, परमेश्वर तो देख रहा है ना। तो उसी प्रकार से यहाँ पर पौलुस बोलता है कि जो बातें तूने मेरे जीवन से सीखी, ग्रहण की, सुनी और देखी, देखी। हाँ, ये सिर्फ ये नहीं कि मैं सिर्फ बोल रहा हूं, तुमने मेरे जीवन में वो आदर्श की बातें देखी हैं, वो प्रेम की बातें देखी हैं, वो सताव की बातें देखी हैं, वो धीरज की बातें देखी हैं, वो जो आ, प्रभु में बढ़ने वाली बातें जो शिक्षा में देता हूं तुमने देखी है। मैं सिर्फ ऐसे बोलता नहीं रहा, मैं हवा में मुक्के नहीं चलाता रहा, है ना, कि हवा में मुक्के चला रहा हूं, खूब बातें कर रहा हूं, लेकिन जीवन में कुछ परिवर्तन नहीं। नहीं, वही मैंने जैसे शुरुआत में कहा, हमारे जीवनों में विशेष करके मसीही समाज में कभी-कभी ऐसे बहुत सारे लीडर्स हैं, टीचर्स हैं जो सिखाते तो हैं बहुत अच्छा, लेकिन वो अच्छा आदर्श नहीं बन पाते हैं। आ, ये बहुत दुख की बात है। पौलुस जो था उसने एक आ, सही आदर्श के रूप में, एक मसीही आदर्श के रूप में लोगों के सामने और विशेष करके तिमोथी के सामने ये बात रखी।
अब हमारे जो मसीह समाज में कुछ ऐसे भी टीचर्स हैं, ऐसे भी पास्टर हैं जो सचमुच में एक आशीष का कारण बन जाते हैं, आदर्श का कारण बन जाते हैं, ऐसे लोग हैं, लेकिन बहुत कम हैं। और मैं अपने आप से यही बोलना माँगता हूँ कि भाई प्रभु मेरे, मुझे तू अगुवाई कर कि मैं आदर्श का कारण बनूं। ये सिर्फ नहीं कि मैं रोज प्रचार कर रहा हूँ लेकिन मेरे जीवन में कोई परिवर्तन नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब सुलेमान को लीजिए ना, सुलेमान जो था जिसने नीति वचन, सब उपदेशक, ये सब बहुत अच्छे अच्छे बुद्धिमानी वाली बात, बात बताई उसने और बहुत अच्छी बातें बताई। आज भी हम उसको पढ़ते हैं और उससे आशीष पाते हैं, लेकिन वो खुद इन बातों को अपने जीवन में नहीं ढाल पाया। आप जानते हैं किस प्रकार से वो नीचे गिरता गया और अनैतिक रूप से वो प्रभु लोगों के साथ मिल गया और प्रभु से दूर हुआ। उसने अपनी सिखाई हुई बातों को ही उसने अपने जीवन में नहीं ढाल पाया। तो हमें आदर्श बनने की जरूरत है। और यहाँ पर पौलुस दिखा रहा है, बता रहा है यंग तिमोथी, जवान तिमोथी को कि भाई जो बातें तुमने सीखी, ग्रहण की, सुनी है और देखी है मुझे करते, उसको क्या करो? पालन करो। क्या करो? पालन करो। सिर्फ सुनना ही काफी नहीं है, हम्म, सिर्फ प्रीच करना ही काफी नहीं है, उसका पालन भी करना काफी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि उन्हीं का पालन किया करो, तब परमेश्वर जो शांति का सोता है तुम्हारे साथ रहेगा। परमेश्वर की आशीष तुम्हारे साथ रहेगी। फिलिप्पियों उसका तीन अध्याय और सात पद यहाँ लिखा हुआ है, परंतु जो जो बातें मेरे लाभ की थी उन्हीं को मैंने मसीह के कारण क्या समझ लिया है? हानि समझ लिया है। या ये बात यहाँ पर हम बहुत साफ रीति से देखते हैं। जो जो बातें मेरे लाभ की थी उन्हीं को मैंने हानि समझा है। फिलिप्पियों की पत्री उसका तीन अध्याय और सात पद। तो हम यहाँ पर देखते हैं मेरे प्रियो कि जितना हो सके हम दूसरों को बताएँ, प्रभु के बारे में वचन सुनाएँ, लेकिन उसके साथ साथ मैं उसका पालन भी करूँ। तो हम अपने जीवन को प्रभु के सामने एक आदर्श के रूप में रखें। हमारा सबसे बड़ा आदर्श कौन है? प्रभु यीशु मसीह। ये तो हम सब जानते हैं, क्योंकि वो परफेक्ट सिद्ध मनुष्य था, मनुष्य का पुत्र था, ऑफ कोर्स परमेश्वर है वो।
और उसने हमारे लिए क्या छोड़ गया? एक आदर्श छोड़ गया। याद हो शायद आपको याद होगा, जब वो प्रभु भोज कर रहे थे, आखिरी जो सफ़र कर रहे थे भोज, तब उन्होंने क्या किया? तौलिया तौलिया लिया और पानी लिया और जो डिसाइपल्स हैं, चेले हैं, उनके पाँव धोए और पोछा। कुछ लोगों ने बोला, प्रभु ये क्या कर रहे हो? उन्होंने कहा कि अभी तुम नहीं जानते हो, लेकिन आप समझ जाओगे। जैसा मैंने तुम्हारे लिए, तुम्हारे साथ किया, वैसा ही तुम भी एक दूसरे के साथ करो, क्योंकि मैंने तुम्हारे लिए एक नमूना छोड़ा है, एक आदर्श छोड़ा है। क्या हम उस आदर्श को अपने जीवन में लें? न सिर्फ़ हम प्रभु यीशु मसीह के पीछे चले, पौलुस कहता है कई बार कि मेरी मेरी बातों को सुनो, मेरे पीछे चलो। क्यों? क्योंकि वो आदर्श का कारण था। उसने जो बातें उसने दूसरों को सिखाई, उस पर वो चला और अंत तक अंत तक, जब तक वो शहीद नहीं हुआ, तब तक वो प्रभु की संगति में चलता रहा और एक विश्वास योग योद्धा के समान वो शहीद हुआ। सो तिमोथी को ये बात बता रहा है। भाई देखिए, मेरे भी दो तीन तिमोथी है और हमारा उनके साथ बड़ा अच्छा एक व्यक्तिगत संबंध है। हम बातें करते हैं, प्रभु के बारे में बातें करते हैं, प्रार्थना करते हैं, शेयर करते हैं, फेलोशिप करते हैं, संगति रखते हैं और कभी-कभी मैं उनको डांटता भी हूँ और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि हम डांटे, क्योंकि वो मेरे छोटे भाई या बहन जैसे भी हम देखें, उसको हम एक आदर्श के रूप में देखना है। तो यहाँ पर जो मैंने अभी आपके सामने रखा, पौलुस का जो आदर्श जो तिमोथी के लिए था, वो आपके लिए और मेरे लिए बहुत जरूरी है। मैं वापस उसी में जाऊँगा, फिलिप्पियों की पत्री और उसका चार अध्याय और उसका नौ पद। चार अध्याय और उसका नौ पद। जो बातें तुमने मुझसे सीखी हैं, पहली बात। दूसरी बात, और ग्रहण की है, तीसरी बात, और सुनी है, चौथी बात, मुझमें देखी है, उन्हीं का पालन किया करो। पालन करना है।
है ना? सिर्फ परमेश्वर के वचन को सुनना काफी नहीं है, पालन भी करना। जैसे पौलुस ने परमेश्वर का वचन पालन किया, तभी परमेश्वर जो शांति का सोता है तुम्हारा मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहेगा। और मैं प्रभु में बहुत आनंदित हूं कि अब इतने दिनों के बाद तुम्हारा विचार मेरे विषय में फिर जागृत हुआ है। निश्चय तुम्हें आरंभ में भी इसका विचार था, पर तुम्हें अवसर न मिला। तो हम यहां पर देखते हैं कि जो पौलुस बोलता है दूसरों को कि जो भी बात हमने सीखा, ये न सिर्फ यहाँ पर तिमोथी के बारे में है, लेकिन और दूसरे विश्वासियों के लिए भी है कि भाई तुम इसका अनुसरण करो। जो जो बातें तुमने सीखी है, ग्रहण की है, सुनी है, देखी है, उनका पालन करो। तो तिमोथी को तो उसने बताया ही बताया, लेकिन फिलिपियों की जो कलीसिया थी उनके प्रत्येक सदस्य को भी बोला कि वे सुने, सीखें, ग्रहण करें और दूसरों के लिए एक आदर्श का कारण बने और जो जो बातें सीखी हैं उनको वो पालन करते रहें। ये मेरे लिए है, आपके लिए है, हम सबों के लिए है। तो हम एक आदर्श बने। जी हाँ, यहाँ तिमोथी के लिए पौलुस आदर्श बना। फिलिपियों की जो कलीसिया के जो लोग थे उनके लिए पौलुस एक आदर्श बना। और क्या मैं दूसरों के लिए भी एक आदर्श बना हूं?